ठीक है default gateway एक बार नहीं बताया हूँ आपको default gateway होता क्या है ओके चलो पहले अपने default gateway एक बार में बता देतों साथ की साथ ताकि आपको confusion ना रहे तो default gateway आपका होता है it defines the exit point of the network आपके network का exit point क्या है ठीक है तो वह आपका define कोन करता है आपका default gateway define करता है ठीक है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि मालो यह एक मेरा PC था ठीक है इस पे network चल रहा था मेरा suppose करो 10 का network like 10 001 ठीक है एक यहां पर PC है like 20 001 ठीक है एंड यह एक router के थुरू ऐसे करके ऐसे connected था ऐसे करके ठीक है तो कैसे communicate कर पाएगा इसी के तुरू communicate कर पाएगा राइट है न तो वह क्या हुआ आपका exit point हुआ clear है उस network के लिए right similar इस network के लिए इस network के लिए यहां पर जो IP address होगा यह जो interface है यह क्या होगा इस network के लिए exit point होगा right कि इसको माल लो कहीं पर जाना लाइक इतरा एक नेटवरक है इसको कहीं पर जाना यह इसे जा सकता यह से तु जाएगा यहां किससे जाएगा बताओ इसके तुरू जाएपाएगा राइट ठीक है तो यह जो point है यह क्या हुआ आपका exit point हुआ उस network के लिए तो उसे को क्या बोलते हो आप, default gateway बोलते हो, ठीक है, clear है, okay, तो router का, router का आपका जो interface, जो आपका लेन से connected होता है, जो आपके local area network में connected रहता है, router का जो interface, वो interface का IP address, आपका default gateway के लाता है, उस network के लिए default gateway होगा, ठीक है, clear है, तो इस interface का जो IP, तो यहाँ पे, मैं यहाँ पे जो topology ले रहा था, यहाँ पे मैंने क्या बोला था, IP address क्या देंगे, अपने 10.10, right, तो इसलिए मैंने यहाँ पे 10.10 क्या लिखा, default gateway लिखा, clear है, okay, तो यहाँ पे 10.10 क्या था, इस interface का IP address था, यहाँ पे जो PC है, suppose करो, इन पे IP address चल रहे थे, like .1, .2, .3, ऐसे करके, अब इनको, जब भी बाहर communicate करना है, कोई भी network पे communicate करना है, तो वो किसके थुरू communicate कर पाएंगे, default gateway के थुरू, exit point के थुरू, and exit point क्या है, यह वाला interface, right, and इस वाला interface का IP address क्या है, 10.10, उसे को क्या बोलते हो, आप, default gateway बोलते हो, clear एक और एक्जम्पल दूँ, अगर रियल लाइफ का एक्जम्पल देते हैं, अगर माल लो, माल लो एक school है, ठीक है, एक school है, school के अंदर, माल लो यहां पे 4 classes थी, okay, ठीक है, like, यह है class 7, class 8, class 9, और यह है class 10, right, and हार एक class पे, एक एक gate होगा, right, यहां पे, हाय ना, यह क्या है इसका, main gate होता है न, हार एक class के आगे, ठीक है, बोलो, तो अब यहां पे, जो भी बंदे बैठे हैं, बच्चे बैठे हैं, उनको अगर communicate करना है, इस वाली class में, different class में, तो वो कैसे जा पाएंगे, वो ऐसा दानी हो, दिवार के अंदर से सिद्धे चला, यह नहीं जा सकते है, right, तो कैसे जाएंगे, ऐसी, जाएंगे, right, हाय न, चाहिए कहीं पे भी जाना है, class 8 में, class 9 में, class 10 में, कहीं पे भी जाना है, तो किस के थू जा पाएंगे, gate के थू, right, बोलो, तो वो क्या है, वो एक आ पे इन वाले बच्चों के लिए ये क्या होगा आपका डिफोल्ड गेटवे होगा क्लियर हुआ